गुड इवनिंग दोस्तों, आइए आज हम पढ़ते हैं मैथ का नंबर सिस्टम का पहला पार्ट इकाई का अंक। फिर इसके बाद दूसरा पार्ट आएगा शेषफल पर में इकाई का अंक। एक एक करके सारे टॉपिक को क्लियर कर दिया जाएगा। UPP के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट, एसएससी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट। तो आइए बात करते हैं इकाई का अंक क्या होती है। तो सबसे पहले किसी भी संख्या के आखिरी में अगर एक आ जाए, इकाई का अंक मतलब चार सात आठ छः, इसमें इकाई कौन सी है? सबसे आखिरिया वाला ई इकाई है। तो अगर हम आपसे क्या कहें, किसी भी संख्या के आखिरी में चाहे एक हो, एक पे पावर कुछ भी करें एक ही होगा, पाँच पे पावर कुछ भी करो, जैसे पाँच पावर एक हो पाँच ही होगा भैया इकाई का अंक, पाँच पावर दो हो इकाई का अंक पाँच ही होगा क्योंकि पच्चीस होता है, ये इकाई हमें मतलब है। पाँच पावर तीन कितना होता है एक सौ पच्चीस, इकाई कितनी होती है पाँच होती है। ऐसे छः वाला भी छः पे पावर एक कितना होता है छः, छः पे पावर दो कितना होता है छत्तीस, छः पावर तीन कितना दो सौ सोलह, इकाई कितनी है छः है। इस, इसी बेस पे किसी भी संख्या का इकाई का अंक अगर जीरो हो, एक हो, पाँच हो और छः हो, उस पे पावर कुछ भी हो मतलब नहीं, कुछ भी हो एक से लेके अनंत तक पूर्णांक में कुछ भी हो, तो इसका जो इकाई होगा हमेशा और हमेशा जीरो ही आएगा। अगर है तो एक है तो एक ही आएगा, पाँच है तो पाँच ही आएगा, छः है तो छः ही आएगा। क्वेश्चन कैसे पूछा जाएगा इस पे, जैसे अगर आपसे कह दिया जाए एक सात आठ छः पे पावर उन्नीस सौ निन्यानवे प्लस एक सात पाँच पाँच पे पावर कुछ भी लिख दे 2020, इनका इकाई क्या होगा, इनकी वैल्यू का। तो छः इकाई छः है, इससे मतलब नहीं है, इससे मतलब नहीं है, इकाई से मतलब है। छः पे पावर कुछ भी हो इकाई छः, पाँच पे पावर कुछ भी हो इकाई पाँच, छः पाँच ग्यारह का इकाई एक, ये इस क्वेश्चन का आंसर है। बात क्लियर हो गया। और चर्चा कर लेते हैं one seven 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 five पे पावर कुछ भी हो, कुछ भी अपने मन से लिख लो, वन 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 लिख लेते हैं, माइनस बात करते हैं one nine one nine eight six और बात करते हैं सिक्स पे पावर वन सेवन सेवन, जो भी लिखा गया ये लिखा गया, इसमें इकाई क्या होगा, तो इसकी इकाई तो पाँच होगी, इससे मतलब नहीं है, इससे मतलब इकाई इसकी कितनी होगी छः। अब आप कहेंगे पाँच में से छः घटे माइनस एक होगा, नहीं, जब आप घटाना हो ये तो बहुत बड़ी संख्या है, ये भी बहुत बड़ी संख्या है, घटाने के लिए पड़ोसी से उधार लिया जाता है, तो पड़ोसी से दस उधार आएगा, दस पाँच पंद्रह, पंद्रह में से छः गया भैया नौ, ये इसका इकाई हो गया। बात क्लियर हो गई, पॉइंट समझ में आया कि नहीं आया? ऐसे आइए आगे बढ़ते हैं। तो पहला कंसेप्ट हमारा ये रहा, किसी भी संख्या के इकाई में अगर ये आ जाए तो ये इकाई यही होती है। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं पॉइंट नंबर दो की तरफ। एक निचोड़ इसका आखिरी में बताएंगे, लेकिन पहले अभी समय हमारे पास कम है होता है एग्जामों में, इसलिए थोड़ा ऐसा भी करो। अगर किस ऐसी संख्या जिनकी साइक्लिसिटी केवल क्या हो, दो हो, जिनका दोहराव क्या हो, दो हो, ठीक है। जैसे चार पे पावर एक की वैल्यू बताइए भैया चार, चार पावर दो की वैल्यू बताइए भैया कितना होती है, सोलह का इकाई छः, चार पावर तीन की भैया कितनी होती है, चार चौको सोलह चौको चौंसठ इकाई चार, चार पावर पाँच की वैल्यू कितनी हो, सॉरी चार पावर चार की वैल्यू कितनी होती है, दो सौ सोलह इकाई छः। इसका मतलब चार छः चार छः चार छः चार छः चल रहा है। इसका मतलब ये चार पे पावर एक सम विषम है, एक विषम है, चार पावर अगर विषम आया हो, चार पावर विषम हो तो इकाई कितनी होती है, चार होती है। और चार पावर अगर सम आया हो तो आप यहाँ देख लीजिए छः छः है तो इकाई कितनी होती है, छः होती है। सेम कहानी नौ के साथ भी रिपीट होती है, उनकी भी चर्चा अगर हम करें तो नौ पे पावर बात करें, नौ पे पावर एक की वैल्यू कितनी होती है, नौ, नौ पे पावर दो की वैल्यू कितनी होती है, इक्यासी का एक, नौ पावर तीन की वैल्यू कितनी होती है, सात सौ उनतीस, कितना होगा भैया, नौ। तो ये आप बताइएगा, नौ एक नौ एक रिपीट होगा, इसका मतलब ये नौ पे पावर अगर विषम आ जाए तो इकाई एक, नौ पे पावर अगर सम आ जाए, सॉरी नौ पे पावर विषम आ जाए तो इकाई कितना, नौ, और नौ पे पावर अगर सम आ जाए तो इकाई कितनी होगी भाई जी, एक होगी। ये दो बात आपको याद रखना है। इसकी साइक्लिसिटी कितनी हो रही है, दो हो रही है। क्लियर है। आइए आगे बात करते हैं अगले पॉइंट की तरफ। दो पॉइंट हो गई हमने चर्चा, जैसे एग्जाम क्वेश्चन एग्जाम में आ जाए चार छः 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 पे पावर, अभी चार कर लेते हैं, चार छः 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 पे चार है पावर एक सौ निन्यानवे प्लस प्लस लिख देते हैं nine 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 eight nine पे पावर वन सेवन नाइन लिख देते हैं। इसका इकाई आपसे पूछ रहा है, इसकी वैल्यू का इकाई अंक क्या होगा, तो चार पे पावर विषम है, इससे मतलब नहीं है हमें, इससे मतलब नहीं है हमें, इकाई से मतलब है। चार पावर विषम है, चार पावर विषम चार होती है प्लस, और नौ पे पावर विषम है, नौ पे पावर विषम कितनी होती है जी, यहाँ लिखा गया नौ होती है, नौ चार तेरह का इकाई कितना, तीन। ये बात समझ में आ गया। आइए आगे बढ़ते हैं। तो ये दो कंसेप्ट आपको हमने सिखाया। हमारा तीसरा कंसेप्ट क्या कहता है, तीसरा कंसेप्ट हमारा ये है, देखिएगा अगर हमने किस क्या क्या पढ़ लिया, जीरो एक एक जीरो पाँच छः पढ़ा, चार और नौ पढ़ा, इतना हमने पढ़ लिया, बचा क्या, दो बचा, तीन बचा, सात बचा, आठ बचा। इनकी साइक्लिसिटी कितनी होती है, साइक्लिसिटी चार होती है। तो क्या करना है इनके लिए, देखिए कैसे साइक्लिसिटी चार हो गई। दोहराव का चार कैसे होता है, दो पे पावर एक कितना दो, दो पे पावर दो कितना बोलिए चार, दो पे पावर तीन कितना तो बोलेंगे भैया आठ, दो पे पावर चार कितना बोलेंगे सोलह के छः इकाई से मतलब है, दो पे पावर पाँच की वैल्यू बत्तीस इकाई दो, दो पे पावर चार सॉरी दो पे पावर पाँच है, दो पे पावर छः की वैल्यू बत्तीस दूनी चौंसठ के इकाई कितना चार, मतलब दो चार आठ छः, दो चार आठ छः कहानी शुरू हो चुकी है। सेम कहानी तीन की, सेम कहानी सात की, सेम कहानी आठ की। इसका मतलब दो पे पावर तीन सात आठ, अगर किसी भी संख्या का इकाई अंक ये हो, चाहे दो हो, चाहे तीन हो, चाहे सात हो, चाहे आठ हो, इन पे पावर कुछ भी हो, तो इकाई क्या होगी उसको ज्ञात करने के लिए सबसे पहले यन को, यन को किससे भाग देंगे, चार से। यन को किससे भाग देंगे, चार को। घात को किससे भाग देंगे, चार को। और पूरी संख्या में भाग नहीं देना, सिर्फ दो अंकों की संख्या में, आखिरी के दो में। और यहाँ से क्या निकालेंगे, शेषफल। जो शेष बचेगा, जो शेष आएगा वो शेष का करेंगे, दो तीन सात आठ पे पावर शेषफल कर देंगे और हम इकाई निकाल लेंगे। मान लीजिए अगर कहीं शेषफल जीरो आ गया, शेषफल जीरो आ गया तो क्या करेंगे, घात क्या लगा देंगे, चार लगा देंगे, ठीक है। और इन सभी जैसे क्वेश्चन आ जाए वन नाइन टू पे पावर दो हज़ार ग्यारह plus one seven seven eight पे पावर वन वन नाइन ये आ जाए, इसका इकाई आपसे पूछ रहा है। तो दो है, इससे मतलब नहीं है, हमें दो से मतलब है। इसमें चार से भाग देंगे, शेष ज्ञात करेंगे तो हम आख पूरी संख्या में चार से भाग देंगे, चार का रूल होता है आखिरी दो अंक में भाग दो केवल, तो चार का भाग ग्यारह में देंगे तो कितना शेष बचेगा भैया, तीन, तो तीन शेष बचेगा, दो पे और तीन लगा देंगे। अब इसमें दो अंक में भाग देंगे, एक सौ उन्नीस में ना दे करके उन्नीस में केवल देंगे तो चार चौके सोलह, शेष कितना बचेगा, तीन, तो ये आ गया दो दूनी चार दूनी आठ बचेगा, और आठ पे और तीन का गुणा अगर नहीं आता तो ऐसी तो गुणा करने आता है, आठ अठाएँ चौंसठ के चार आ गया, चार इस इकाई अंक है, चार चौके बत्तीस के कितना आ गया दो, आठ और दो कितना होता है दस, इकाई कितनी आ गई जीरो। बात क्लियर आ गया, यही याद रखिएगा। और इन सभी का निचोड़ आपको एक साथ देते हैं, किसी भी संख्या का किसी भी निचोड़ नोट याद रखिएगा, अगर ये सब नियम भूल गया पीछे तो ये एक नियम याद रखना, किसी भी संख्या की इकाई अंक अगर जीरो हो, एक हो, दो हो, तीन हो, चार हो, पाँच हो, छः हो, सात हो, आठ हो, नौ हो, ये कुछ भी हो इकाई का अंक, अगर इस पे पावर कुछ भी हो जाए हमेशा यन को चार से भाग देके शेषफल ज्ञात कर देंगे। क्या ज्ञात कर लेंगे, शेषफल, और वही दोबारा इस पे शेषफल पे से जो शेषफल आएगा घात लगा देंगे इन संख्या पे, मतलब जो अभी दो तीन सात आठ के लिए किए वो सबके लिए अप्लाई होगा, और घात अगर शेषफल जीरो आ गया तो पावर चार लगा देंगे। ये सबके लिए अप्लाई है दो तीन सात आठ वाला, ठीक है। लेकिन एग्जाम में समय कम मिलता है इसलिए सम विषम वाला चार नौ वाला बता दिए, उधर भी बता दिए, ठीक है, ये लेकिन सबके लिए अप्लाई है। अब हम इस पे क्वेश्चन करेंगे, क्लियर है। आइए क्वेश्चन करते हैं। अभी कुछ क्वेश्चन आज करेंगे, बाकी के क्वेश्चन आपको ये नेक्स्ट लेक्चर में लेके आएंगे, अच्छे लेवल के क्वेश्चन जो सीजन जैसे एग्जामों में पूछे जाते हैं। तो आइए हम पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। जी हाँ, तो हमारा पहला क्वेश्चन है, प्रथम 111 पूर्ण संख्या के, योग का इकाई अंक क्या होगा? ठीक है, पूर्ण संख्या का मतलब क्या होता है ये समझो, जीरो से लेकर के जहां तक कहे वहां तक, इसमें जीरो काउंट होगा। तो एक जीरो प्लस एक प्लस दो कहाँ तक जाएंगे, एक सौ ग्यारह नहीं एक सौ दस। क्यों? क्योंकि जीरो शामिल तो एक सौ ग्यारह अंक संख्या हो चुकी है, तो जीरो को जोड़ेंगे कोई फायदा होगा नहीं, तो इनको जोड़ेंगे एक सौ दस तक। फार्मूला होता है N N plus one divide by दो, एन का मान एक सौ दस और एक जोड़ेंगे तो एक सौ ग्यारह डिवाइड बाई दो, ये पचपन दूनी एक सौ दस, पाँच का पूरा गुणा नहीं करना, इकाई यहाँ पाँच है, इकाई यहाँ एक है, गुणा कर देंगे तो कितना आ गया पाँच। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। इक्यासी गुणे तिरासी गुणे सतासी गुणे नवासी, इसमें इकाई कितनी होगी? ठीक है, तो सबसे पहले इसकी चर्चा कर लेते हैं। तो इकाई लेके चलना है तो यहाँ एक का इकाई है, यहाँ तीन है, यहाँ सात है, यहाँ नौ, इसका इकाई आपसे पूछा है। तो अब गुणा करिए, तीन एक नम तीन और नौ सत्ते तिरसठ, यहाँ तीन आ गया, यहाँ तीन आ गया, तीन तरीका कितना आ गया नौ, ये इसका क्या हो गया इकाई है। इकाई से मतलब है, क्लियर हो गया। आगे बढ़ते हैं, अगला इक्यासी गुणे तिरासी गुणे पचासी गुणे सत पचासी सॉरी पचासी गुणे सत्तासी गुणे नवासी, इसमें आपसे इकाई पूछ रहे, देख लीजिए इक्यासी तिरासी पचासी सतासी नवासी, इकाई का लेना है, इकाई अंक इसमें ज्ञात करना है, तो हम इकाई लेंगे एक गुणे तीन गुणे पाँच गुणे सात गुणे नौ। ठीक है, तो अब देखिए तीन एक नम तीन, इकाई तीन, पाँच तिया पंद्रह, सॉरी हाँ पाँच तिया, देखिएगा तीन एक नम तीन, उसके बाद तीन इकाई आ गया, पाँच तिया पंद्रह इकाई पाँच आ गया, सात पच्चीस पैंतीस इकाई पाँच आ गया, और नौ पच्चीस पंद्रह इकाई कितना आ गया पाँच। इसका मतलब हम ये सीखे कि अगर किसी संख्या में पाँच है, पाँच है और सभी विषम हो, पाँच का गुणा विषम में करें तो इकाई हमेशा पाँच होगी, इकाई हमेशा पाँच होगी। और देखिए अगला क्वेश्चन, इक्यासी गुणे बयासी गुणे तिरासी गुणे चौरासी गुणे पचासी, इसका इकाई ये देखिए इकाई पाँच चौका बीस, बीस का गुणा इकाई जीरो, जीरो गुणा तीन में जीरो, दो का गुणा करेंगे जीरो में ये जीरो, मतलब जीरो इकाई आएगा। इसका मतलब ये हो गया अगर कि कहीं पे पाँच है उसमें सम, देखिए सम है ये पाँच है, सम का गुणा अगर कर दिए तो इकाई कितनी हो जाएगी, ऑलवेज जीरो हो जाएगी। क्लियर है? आइए आगे बढ़ते हैं। तो ये बातें हमने आपको सिखाई और आगे बढ़ते हैं, कुछ और सीखते हैं। जैसे अगर आपसे बात कर लेते हैं दो पे पावर इक्यावन प्लस चार पे पावर इक्यावन, इकाई कितना होगा? घबराने की बात नहीं है। दो पे पावर इक्यावन बोले थे चार से भाग देते हैं ना इक्यावन में, तो चार से भाग देंगे अड़तालीस बार जाएगा, शेष कितना बचेगा तीन, दो पे पावर तीन। हाई देखिए चार है, चार पे पावर विषम, विषम वाला नियम भी लगा सकते हैं या तीन भाग दे सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। तो आप कहेंगे भैया सम विषम देख लो, विषम है तो चार पावर विषम इकाई चार होती है, ये आठ है ये चार हो जाएगा, आठ चार कितना बारह, इकाई कितने आ गई दो। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है तीन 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 एन में इकाई का अंक इकाई का अंक सात है तो सात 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 एन में इकाई क्या होगी, इकाई क्या होगी। तो सबसे पहले हमें इकाई से मतलब है तीन पावर एन में इकाई कितनी है, सात है। तो सबसे पहले एम का निकालेंगे क्योंकि साइकिल सीरीज सबकी चार ही होती है। तो सात पावर एक, सॉरी तीन पावर एक कितना होता है, तीन होता है। तीन पावर दो कितना होता है, नौ होता है। तीन पावर तीन कितना होता है, सत्ताईस। इकाई कितनी आ गई, सात। इसका मतलब एन का मान कितना आ गया, एन का मान कितना आ गया, तीन आ गया। तो सात पावर एन पूछा है, सात पावर एन, तो सात पे पावर कितना, तीन कर देंगे। सात गुणे सात गुणे सात, सात सत्ते उनचास के नौ, और यहाँ तीन का गुणा फिर करेंगे, सात नौ तिरसठ, इकाई कितनी आ गई, तीन। आइए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा कह रहा है तीस पे पावर उनतीस अट्ठाईस, अट्ठाईस ये भी एग्जाम का क्वेश्चन है, का सबसे दायां गैर शून्य अंक, गैर शून्य अंक क्या होगा। ठीक है, अब आप बताइए, इसका मतलब गैर शून्य अंक का मतलब इकाई ही पूछ रहा है। जैसे अगर आपसे पूछे चार सात आठ छः जीरो जीरो जीरो, इसमें पहला दायां गैर शून्य अंक क्या है, तो ये चार जीरो तो है नहीं, ये छः होगा। ठीक है, ऐसे इसमें जैसे किसी संख्या में छत्तीस सात आठ गुणे दस पे पावर पाँच कर दे तो पाँच जीरो के बाद इस शुरुआत कहाँ से होगी, आठ से ही, बात क्लियर है। ऐसे यहाँ देखिएगा तो यहाँ करेंगे तीन गुणे तीस को लिख सकते हैं, तीन गुणे दस पे पावर उनतीस अट्ठाईस, क्लियर है। अब तीन पे पावर अलग अलग कर देते हैं, उनतीस अट्ठाईस और दस पे पावर उनतीस अट्ठाईस अलग कर दिए, ये तो उनतीस अट्ठाईस बार शून्य देगा, तो पहला गैर शून्य अंक यही देगा। इस पे इकाई कितनी है तो हम पता कैसे करें, इसको चार से भाग देंगे, चार सत्ते अट्ठाईस, अगर पूरा पूरा कट गया तो क्या बोले थे, चार अपने आप से लगा देना, तो तीन गुणे तीन गुणे तीन गुणे तीन, इकाई कितनी आ गई, एक, तीन त्रिका नौ, नौ नौ इक्यासी का एक, सॉरी एक होगा, आठ लिख दिए हैं, ये आंसर हो गया। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, आगे चर्चा करते हैं। ऐसे ही क्वेश्चन और आपके एग्जाम में पूछा जाएगा, पाँच पे पावर चार गुणे दो नौ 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 में नौ नौ में आपसे पहला, पहला दाईं तरफ से गैर शून्य अंक जो शून्य ना हो, तो क्या करेंगे, जितनी बार जैसे दो पाँच एक, दो पाँच का एक जोड़ा तो एक शून्य, दस, दो गुणे दो गुणे पाँच गुणे पाँच, तो दो दूनी चार पंजे बीस पंजे सौ, दो पाँच का दो पाँच एक जोड़ा, दो पाँच एक जोड़ा, दो जोड़ा तो दो शून्य, एक जोड़ा तो एक शून्य, इसका मतलब दो पाँच के जितने जोड़े उतना शून्य, पाँच कितनी बार है, चार बार, दो कितनी बार, नौ सौ निन्यानवे बार, इसका मतलब चार ही बार शून्य मिलेगा क्योंकि चार ही जोड़ा बन सकता है। ठीक है, दो पाँच का, तो हम दो, दो में से क्या कर दें, चार पाँच, दो, दो में से चार दो बाहर कर दे, बाकी जो बचे वही का एक अंक देगा, हमारा पहला गैर शून्य अंक देगा। दो पे पावर अगर हम यहाँ से बाहर कर दे, क्या बाहर करेंगे भैया, तो चार बार दो बाहर कर देंगे तो कितना बचेगा, नौ नौ पाँच बच जाएगा। क्लियर है, दो पे पावर नौ सौ पंचानवे, तो इसमें इकाई इसमें भाग देंगे भैया, इसमें जब भाग देंगे तो कितना शेष बचेगा, चार दूनी आठ, चार तीन बारह, तीन शेष बचेगा, कितना, तीन शेष बचेगा। क्लियर है, तो दो पे पावर तीन बचेगा और दो पावर तीन की वैल्यू कितनी होती है, आठ होती है। ये हमारा हो गया इकाई का अंक, इस संख्या में पहला गैर शून्य अंक। आगे बढ़ते हैं, आगे क्वेश्चन की चर्चा करते हैं। जी हाँ, हमारा अगला क्वेश्चन है जैसे चार तीन तीन गुणे चार पाँच छः गुणे चार सात एन ये है, ठीक है। इसमें इकाई का स्थान, इकाई का स्थान एन प्लस दो है, तो एन का मान क्या होगा? ऑप्शन मेरे पास है एक, बी ऑप्शन तीन, सी ऑप्शन छः, डी ऑप्शन आठ, ये ऑप्शन है। तो सबसे पहले इसमें इकाई ढूंढो ना यार, छः त्रिक अट्ठारह के आठ, आठ हो गया, आठ इकाई बना अभी, आठ का गुणा एन में, आठ का गुणा एन में करने से इकाई कितनी आ रही है, एन प्लस दो आ रही है। मतलब एन की जगह पे क्या रखें, ये चीज़ ये चीज़ बराबर हो जाए। तो एन की जगह पे एक रखेंगे तो आठ का नम आठ और ये दो एक तीन हो, हो नहीं सकता। तीन रखेंगे आठ एक चौबीस के चार और चार और यहाँ रखें तीन दो पाँच हो नहीं सकता। छः रखेंगे छः और छः अड़तालीस के आठ और छः दो आठ, बिल्कुल छः उत्तर हो जाएगा। क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है, अगला क्वेश्चन हमारा ये है, देखिएगा दो पे पावर तीन पे पावर चार, चार पे पावर पाँच पावर छः, छः पे पावर सात, सॉरी पाँच पे पावर छः पे पावर सात, अगला है छः पे पावर सात पावर आठ, अगला है सात पावर आठ पावर नौ। इसमें इकाई पूछा है, इकाई अभी हमने बोला एक पाँच है और कोई सम संख्या हो तो इकाई कितनी, जीरो। क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है, जी हाँ, अगला क्वेश्चन तीन पे पावर अंठानवे माइनस तीन पे पावर नवासी इकाई कितनी होगी, इनकी भी चर्चा कर लेते हैं। तो तीन पे पावर अंठानवे, चार से भाग दे दीजिए, चार से भाग देंगे छियानवे बार, तीन पावर दो बचेगा और यहाँ अट्ठासी बचेगा, तीन पावर एक बचेगा, ये नौ माइनस तीन कितना आ गया, छः, ये हमारा आंसर है। आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन की चर्चा कर देते हैं। अगला क्वेश्चन है एक सौ सैंतीस पे पावर तेरह पे पावर सैंतालीस इकाई क्या होगा, तो इसमें इकाई कितना आएगा, तो इसमें बात करें अगर इकाई की, जी हाँ, तो अभी हम बोले कि भाई साहब हमें घा ये इसको लिख सकते हैं एक सौ सैंतीस गुणे तेरह गुणे सैंतालीस, ठीक है। इसमें हम पहले चार से भाग देंगे, चार तिया बारह, तीन एक शेष बचेगा और इसको चार से भाग देंगे तो चौवालीस तीन शेष बचेगा। क्लियर है क्या, चौवालीस, चौवालीस ही ना, तीन ही शेष बचेगा, जी हाँ तीन बचेगा। तो तीन एक नम तीन, तो सात पर कितना लगा सकते हैं, तीन लगा सकते हैं, और सात पर तीन का मतलब सात गुणे सात गुणे सात, सात सत्ते उनचास के नौ और ये सात, सात नौ तिरसठ के कितना आ गया इकाई तीन। ये हमारा क्या हो गया आंसर। तो ये रहा हमारा आज का पहला पार्ट। अभी हम फैक्टोरियल वाला इकाई का अंक पढ़ाना बाकी है, उसकी चर्चा आपको हम कल के टर्न पे अच्छे क्वेश्चन लेवल की क्वेश्चन के साथ करेंगे। वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक से सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you, धन्यवाद दोस्तों।